हेलो लर्नर्स, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। GyansthaliClasses के यूट्यूब सेशन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे डेली एमसीक्यू प्रैक्टिस सीरीज में। आज है 18th Nov और आज के सेशन को स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट आपसे है कि काइंडली वीडियो को लाइक कर दीजिए। हमारे इतने एफर्ट्स जाते हैं इन वीडियोस को बनाने में और एक आपका लाइक हमें मोटिवेट करता है डेली इन वीडियोस को आप तक पहुंचाने के लिए। तो इस अभ्यास सीरीज़ में हम प्रैक्टिस करते हैं अपने पेपर वन के क्वेश्चंस, यानी UGC NET का पेपर वन अगर आप फोकस कर रहे हैं, सवा बारह बजे की ये क्लास होती है। पूरे यूट्यूब पे ऐसी क्लास आपको नहीं मिलेगी, इस बात की गारंटी है। और इतने डेडिकेशन से, इतने डिसिप्लिन से ये क्लास आप लोग के लिए ले आई जाती है और एक्सपेक्टेशन यही है कि आप लोग को कुछ हेल्प मिले इन क्लासेस से। स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को बिना किसी देरी के। और आज कुछ डिफरेंट क्वेश्चन होने वाले हैं। बहुत सारे लर्नर्स का ये रिक्वेस्ट आ रहा था और बहुत लोग बोल भी रहे थे कि सर इजी क्वेश्चंस दे रहे हैं या फिर मैच द फॉलोइंग क्वेश्चंस नहीं दे रहे हैं, इस टाइप के क्वेश्चंस पूछिए। तो इसलिए आज ये क्वेश्चंस आप लोग के लिए लेके आया हूँ आप लोग के ही रिक्वेस्ट पे। और इसमें हम देखिए ईजी के बारे में अगर बात करूँ तो यहाँ पर टफ क्वेश्चंस भी करते हैं हम, ईजी और मॉडरेट भी करते हैं। आपने शायद पूरा सेशन नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर पूरा सेशन पड़ा हुआ है, एक बार देखिए। बहुत सारे क्वेश्चंस हमने सॉल्व किए हैं। जरूरी नहीं है कि आप जो आज ये सेशन हो रहा है इसको ही करेंगे, पिछले सेशंस उतने ही इंपॉर्टेंट हैं या उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। स्टार्ट करते हैं 18th Nov का ये सेशन। पहला क्वेश्चन है मैच द फॉलोइंग। दो लिस्ट दिया हुआ है, एक लिस्ट में आपको कमीशन और रिपोर्ट दिया हुआ है, दूसरी लिस्ट इसका फोकस एरिया दिया हुआ है, है ना। आपको मैच करना है लिस्ट वन विद लिस्ट टू। आपको आपका क्या आंसर है नीचे बताना है, नीचे कमेंट सेक्शन में जाके और लिख देना है, जैसे ए का कौन सा मैच होगा, बी का कौन सा, सी और डी। एक ही आंसर, मतलब एक ही आपको कमेंट करना, उसके अंदर ये पूरे ही चारों का आंसर दे देना है कि किसके लिए क्या होगा। और मैं यहाँ पर एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करता हूँ, जैसा कि हम करते हैं, एक एक ऑप्शन डिस्कस करेंगे। ओके, तो देखिए राधाकृष्णन कमीशन 1948 और 49, हमें मालूम है कि भाई राधाकृष्णन कमीशन जो है ना, इसमें जोर डाला था कि भाई यूनिवर्सिटीज़ के स्वायत्तता पर, ऑटोनॉमी पर, है ना। ये कैसे हम यूनिवर्सिटी को स्वायत्त बनाएँ, ऑटोनॉमी लाएँ उनमें, और कैसे हम हायर एजुकेशन की क्वालिटी को बेहतर बनाएँ, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस से दूर रखें उसको, है ना। तो राधाकृष्णन कमीशन उन्नीस सौ अड़तालीस उनचास में आया था। और अगर हम ऑटोनॉमी के बारे में बात करें और ख़ासतौर से यूनिवर्सिटीज़ के ऑटोनॉमी के बारे में, तो यहाँ पर देखिए ये मैच हमें दिख रहा है ऑटोनॉमी ऑफ हायर एजुकेशन, इसलिए ए का मैं मैच करूँगा सेकंड के साथ, ठीक है। तो आप, आपको मालूम चल गया कि हाँ राधाकृष्णन कमीशन जो है ना ये फाउंडेशन था हायर एजुकेशन रिफॉर्म्स के लिए। ऑटोनॉमी, क्वालिटी एश्योरेंस, गवर्नेंस, ये इसके की एस्पेक्ट्स थे, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं कोठारी आयोग की तरफ। उन्नीस सौ चौंसठ से छाछठ में आया था कोठारी आयोग। और कोठारी आयोग जो है ना ये सबसे वेल नोन जो आयोग है, और इसने क्या किया था, इसने बहुत सारे जो है ना यहाँ पर आपके रिफॉर्म्स बताए थे, कौन-कौन से चेंजेस लाए जाएं वो बताए थे, उसको रिकमेंड किया था, है ना।
अब इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के तौर पे देखें तो कोठारी आयोग जो है उसने सामान्य विद्यालय प्रणाली यानी कॉमन स्कूल सिस्टम को यहाँ पर एडवोकेट किया था। याद रखिएगा दो चीज़ अलग-अलग होती हैं, एक तो होता है एडवोकेट करना और एक होता है कि उसको आप जो है ना कार्य में ला रहे हैं, है ना। तो कार्य में लाना और एडवोकेट करना दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। कार्य में इसको लाया गया 1968 के पॉलिसी में, जो एनपी 1968 है उसमें ये काम करना स्टार्ट किया इसने, है ना। किसने? ये जो आपका कॉमन स्कूल सिस्टम है, लेकिन ये आ गया था, ये रिकमेंड कर दिया गया था कोठारी आयोग द्वारा ही, और बी का हो जाएगा थर्ड मैच, है ना, तो बी का थर्ड हो गया। अब आ गया हमारे पास N P E nineteen eighty six modify जो प्रोग्राम ऑफ एक्शन 1992 था। तो एन पी ई 1986 जो है ना, इसका फोकस किस चीज़ पे था? तो देखिए इसका फोकस जो था ना वो था आपका सेकेंडरी एजुकेशन को रीस्ट्रक्चर करने के लिए, वोकेशनल एजुकेशन के ऊपर, व्यावसायिक शिक्षा जिसे हम कहते हैं, और साथ ही साथ ओवरऑल इम्प्रूवमेंट जो क्वालिटी है स्कूल्स में उसके ऊपर था एन पी ई 1986 का फोकस। तो अगर हम इसको देखें तो सेकेंडरी एजुकेशन सिस्टम को रीस्ट्रक्चर करने के बारे में था। यही जो एन पी था यानी नेशनल पॉलिसी एजुकेशन 1986, इसने ही नवोदय विद्यालय भी लाए थे। तो सी जो होगा ना, इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा, मैच होगा, वो हो जाएगा आपका सेकेंडरी एजुकेशन रिफॉर्म्स यानी फर्स्ट, तो सी का फर्स्ट लिख दीजिए, और डी एक ही बचा, डी का फोर्थ, नाम, नाम से ही पता चलता है नेशनल नॉलेज कमीशन, और इसका फोकस था इंडिया को एक नॉलेज ड्रिवन सोसाइटी बनाना या इकोनॉमी बनाना, और एक ऐसा इकोनॉमी बनाना जहाँ पर जो नॉलेज है उसको सब सर्वोपरि रखा जाता है, सबसे ऊपर ज्ञान को रखा जाए। आईसीटी को इंटीग्रेट करने के बारे में बात किया गया था यहाँ पर, ताकि ये शिक्षा को, अनुसंधान को और आपस में जो जुड़ाव है, कनेक्टिविटी, उसको बेहतर बनाया जाए। तो डी का हो जाएगा फोर और ये हो जाएगा इसका correct answer A match with two, B match with three, C match with one and D match with four. तो I hope कि इसका सही उत्तर नीचे कमेंट सेक्शन में आपने दे दिया हो, है ना, कि किसका कौन सा मैचिंग है। और अब हम बढ़ते हैं सेकंड ऑप्शन पे, सॉरी सेकंड क्वेश्चन पे। हमारा सेकंड क्वेश्चन काफ़ी आसान प्रश्न है, लेकिन मल्टीपल चॉइस करेक्ट है, याद रखिएगा। Which of the following are key components of Bloom's revised taxonomy? बताइए। ब्लूम का एक रिवाइज टैक्सोनॉमी आया था और उसका की कंपोनेंट पूछ रहा है कि बताइए कौन सा इसका की कंपोनेंट है ब्लूम्स के रिवाइज टैक्सोनॉमी का। ओके, तो देखिए यहाँ पर पहला है आपके पास रिमेंबरिंग, दूसरा है अंडरस्टैंडिंग, तीसरा है अप्लाइंग और चौथा है इवेलुएटिंग। क्या होगा इसका सही उत्तर? तो देखिए ब्लूम्स का जो रिवाइज टैक्सोनॉमी आया था ये आपको मालूम होना चाहिए। सबसे पहले तो आप क्वेश्चन नंबर टू लिख के जो आपको लग रहा है आपका करेक्ट आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिए कि कौन कौन सा ऑप्शन इसमें से सही होगा। और इसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए ये ब्लूम्स का रिवाइज टैक्सोनॉमी 2001 में आया था, इसको रिवाइज किया गया था। पहले ये टैक्सोनॉमी जो है ना वो नाउन हुआ करता था, नाउन।
और अब जो है ये चेंज कर दिया गया इसको वर्ब में, है ना। वर्ब में, वर्ब मतलब क्या हुआ कि डूइंग वर्ड होता है ये, मतलब कुछ करते हुए आप प्रतीत होते हैं। और नाउन क्या होता है, नाम होता है। तो रिवाइज टेक्सोनॉमी में ओरिजिनल टेक्सोनॉमी को मॉडिफाई किया गया था और रीऑर्गेनाइज भी किया गया था। तो रिमेंबरिंग जो है इसका मतलब हो गया recalling of facts, basic concepts जो है इसको रिकॉल करने के बारे में था। बेसिकली बात करें तो रटने के बारे में था। अंडरस्टैंडिंग में क्या हो जाता है, आइडियाज और कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करना, चीज़ों को जो है वो उसके बीच में रिलेशनशिप फाइंड आउट करना, तो ये था, ठीक है। फिर आ जाता है आपका अप्लाइंग। अप्लाइंग में क्या होता है, अप्लाई में आपको जो है जो भी इंफॉर्मेशन आपके पास है उसको नया सिचुएशन में कैसे आप अप्लाई करोगे इन न्यू सिचुएशंस, इसके बारे में बात होता है। अच्छा, और अब हम इवेल्युएटिंग वाला जो यहाँ पर पॉइंट है ना, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो देखिए, अगर हम इवेल्युएटिंग के बारे में बात करें तो इवेल्युएट जो था उसको अब नया तरीके से यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया था। पहले जो था उसमें पहले वाला जो टेक्सोनॉमी था और अब वाले टेक्सोनॉमी जो है इसमें यही एक डिफरेंस हमें मिलता है। अब क्या डिफरेंस मिलता है इसको हम अच्छे से समझते हैं। हमें दोनों समझना होगा, यानी ब्लूम्स के रिवाइज टेक्सोनॉमी को और जो ब्लूम्स का ओरिजिनल है तो उसको हम समझना होगा। और यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, देखिए जो ब्लूम्स का रिवाइज टेक्सोनॉमी था और जो ओरिजिनल था इसमें क्या क्या डिफरेंसेज आपको देखने को मिल रहा है। ओरिजिनल टेक्सोनॉमी बेंजामिन ब्लूम ले लाया था, रिवाइज वाला एंडरसन और क्रैथवॉल ने लाया था, याद रखिएगा। और जो स्ट्रक्चर है उसमें काफ़ी चेंज किया गया, ये वन डायमेंशनल था जो ओरिजिनल था और इसमें टू डायमेंशनल किया गया, ओके। और इसके बाद अगर हम देखें एक जो मतलब ओवरऑल क्या क्या इसमें अलग से चेंज हुआ, तो नॉलेज की जगह पे रिमेंबर आ गया, है ना। ये जो रिमेंबरिंग है तो ये पहले क्या हुआ करता था, नॉलेज, ज्ञान, इसको रिमेंबरिंग के तौर पे लाया गया, ठीक है। इससे क्या हो गया कि जो और ज़्यादा ब्रॉडन हो गया और ज़्यादा ये व्यापक हो गया। अंडरस्टैंडिंग जो है ये कॉम्प्रिहेंशन हुआ करता था, तो कॉम्प्रिहेंशन को कॉम्प्रिहेंशन को अंडरस्टैंडिंग के तौर पे लाया गया, है ना। तो ये पहले कॉम्प्रिहेंशन था और यहाँ पर ये ज़्यादा डायनेमिक, ज़्यादा समराइजिंग हो गया अंडरस्टैंडिंग। फिर एप्लीकेशन जो है ना वो अप्लाइंग हो गया, याद रखिएगा ये पहले एप्लीकेशन हुआ करता था। और इसके अलावा जो है ना एक पॉइंट है जो कि कह रहा है कि सिंथेसिस है ना, तो सिंथेसिस जो है वो क्रिएट हो गया, याद रखिएगा। पहले सिंथेसिस हुआ करता था, ये क्रिएटिंग था, ओके। और लास्ट में क्या हुआ, लास्ट में आया आपका जो इवेल्युएशन था ना वो इवेल्युएटिंग हुआ, हाँ। और अगर क्राइटेरिया के बेसिस पे जज करें तो जो क्रिएट वाला है यहाँ पर वो मूव हो गया था, यानी कि इनका ऑर्डर चेंज हुआ था। तो ये चारों ही जो है, यानी रिमेंबरिंग, अंडरस्टैंडिंग, अप्लाइंग और इवेल्युएटिंग, ये चारों ही आपके ब्लूम्स के रिवाइज टेक्सोनॉमी में हैं और इसमें जो है कोई संशय संदेह नहीं है। और इसलिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वन टू थ्री फोर, है ना।
तो देखिए यहाँ पर जो है आप गलती कर सकते थे और बहुत लोग इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं कि ब्लूम का जो रिवाइज टेक्सोनॉमी है और जो पहले वाला टेक्सोनॉमी है उस पर क्या डिफरेंस है, है ना। तो इसलिए ये आपको याद रखने की आवश्यकता है कि सबसे पहले देखिए रिमेंबर होता है, रिमेंबर के बाद अंडरस्टैंड होता है, अंडरस्टैंड के बाद अप्लाइंग, आईएनजी लगाते रहिएगा, फिर एनालाइजिंग होता है, फिर होता है इवेलुएटिंग और लास्ट में आ जाता है क्रिएटिंग, है ना। तो ये है आपका ब्लूम्स का रिवाइज टेक्सोनॉमी। पहले जो है ये knowledge comprehension, application, analysis, synthesis और इवैल्यूएशन हुआ करता था, लेकिन अब जो है ये हो जाता है remember, understand, apply, analyse, evaluate and create. ठीक है, तो I hope कि इसका सही उत्तर आपने दिया हो। ये सभी ही जो है ब्लूम्स के रिवाइज टेक्सोनॉमी में आते हैं। हम बढ़ते हैं अपने तीसरे प्रश्न पर। मैच द फॉलोइंग का क्वेश्चन है ये, इंडियन लॉजिक का ये प्रश्न है, है ना। और हेत्वाभास के बारे में पूछ रहा है आपसे, उनके डिस्क्रिप्शन से मैच करना है। पर्टिकुलर यहाँ पर हेत्वाभास आपको प्रोवाइड किया गया है और उनके डिस्क्रिप्शन से उनको मैच करना है। पहला लिस्ट है इसमें असिद्ध, बी है विरुद्ध, तीसरा है सव्यभिचार और चौथा है बाधित। और यहाँ पर लिस्ट टू डिस्क्रिप्शन है, इसमें है कॉन्ट्राडिक्टरी रीजन यानी विरोधाभासी कारण, अनएस्टेब्लिश्ड रीजन यानी अप्रतिष्ठित कारण, तीसरा इरेलीवेंट रीजन यानी अप्रासंगिक कारण और चौथा रीजन कॉन्ट्राडिक्टेड बाय परसेप्शन यानी प्रत्यक्ष से खंडित कारण। अब बताइए कि किसका कौन सा मैच है। क्वेश्चन नंबर थ्री का जो भी सही उत्तर है नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिए। और आप बोल रहे थे ना कि टफ क्वेश्चन लेके आइए सर, अब बताइए कि ये क्वेश्चन कैसा लगा आपको, है ना। देखिए अब एक एक हम डिस्कस करते हैं। असिद्ध, असिद्ध इसको हम क्या कहते हैं, याद रखिएगा एक एक चीज़ जो बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है। तो असिद्ध को हम कहते हैं unproved middle term, unproved middle term. तो मिडिल टर्म जो है ना वो कहीं ना कहीं एविडेंस लैक करता है या फिर प्रूव नहीं हो सकता। जैसे एग्जांपल के लिए देखिए कि sound is eternal because it is visible, तो ये प्रूव हो सकता है, साउंड को आप विजिबल प्रूव कर ही नहीं सकते हो, तो ये अनप्रूव्ड मिडिल टर्म हो गया। तो इसको हम कहते हैं असिद्ध, है ना। ठीक है, अब इसके बाद देखिए जो दूसरा ऑप्शन है, अब एक एक पहले हम मैं बता देता हूँ फिर आप मैच करिएगा। दूसरा है विरुद्ध, विरुद्ध को हम क्या कहते हैं, विरुद्ध को हम कहते हैं कॉन्ट्राडिक्टरी रीजन। तो ये तो आप मैच कर लेंगे देख के ही, मैंने बता दिया तो। तो मिडिल टर्म जो है ना वो कॉन्ट्राडिक्ट करता है कंक्लूजन को। जैसे मैं आपसे अगर कहूँ कि fire is cold because it is a substance, because it is a substance, तो क्या ये सही होगा? फायर क्या कोल्ड होता है? आग जो है ना वो ठंडा होता ही नहीं है, तो ये विरुद्ध हो गया। विरुद्ध वैसे भी समझ में आता है ना, कॉन्ट्रडिक्ट करना, आप किसी के खिलाफ चले जाते हो, अपना जो जो आप कह रहे हो वही आप अपने ही बात के खिलाफ चले गए, तो ये विरुद्ध होता है। तो इसको आप मैच कर दीजिए फर्स्ट से, है ना। तो बी का फर्स्ट यहाँ पर लिख लेते हैं ए बी सी डी और बी का यहाँ पर आपने फर्स्ट मैच कर दिया। अब सी है सव्यभिचार। सव्यभिचार को हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं इरेगुलर मिडिल टर्म, है ना। तो इरेगुलर मिडिल टर्म मतलब क्या हो जाएगा? The middle term leads to multiple irrelevant reason, यानी बहुत सारे ना इरेलीवेंट रीजन आ जाते हैं। जैसे एक है the hill has fire because it is smoky, where smoke can arise from other sources भी, है ना। भाई आपने बता दिया कि आ, हो ना हो वहाँ धुआँ उठ रहा है पहाड़ी पे और इसलिए वहाँ आग लगी होगी, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वहाँ आग ही लगी हो, है ना। हो सकता है कोई खाना पका रहा हो, वहाँ धुआँ उठ रहा हो, ये भी तो हो सकता है। तो ये जो है ना आपका इरेलीवेंट रीज़न हो जाता है, इसको हम कहते हैं सव्यभिचार। और इरेलीवेंट रीज़न या इरेगुलर मिडिल टर्म इसको हम कहते हैं। तो इसका जो मैच हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? थर्ड ऑप्शन। तो सी का थर्ड हो जाएगा प्रासंगिक कारण, बी का हो जाएगा विरोधाभासी कारण, है ना, विरुद्ध। अब बाधित आ जाता है और असिद्ध एक हमारा बचा है। तो बाधित, बाधित को हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं contradicted reason. The reason is contradicted by known facts, यानी fire is cold because it burns. अगर ऐसा कुछ कह दे तो क्या आप मान सकते हो कि भाई फायर जो है ना वो कोल्ड है क्योंकि ये जलाता है? तो ये तो कोई मतलब ही नहीं है, है ना। तो ये रीज़न जो है ना वो कॉन्ट्राडिक्ट हो गया है परसेप्शन से ही, है ना, प्रत्यक्ष से खंडित कारण। तो क्योंकि हमें पता है पहले से ही, तो ये इससे ही खंडित हो गया, तो इसलिए बाधित का हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। और आपको ये पता है क्योंकि जैसे जैसे हमने एग्जांपल लिया था फायर इज कोल्ड, लेकिन आपको पता है और ये आपको जो है ना प्रत्यक्ष से पता है कि फायर जो है वो कोल्ड होता ही नहीं है, इसलिए ये कॉन्ट्राडिक्टेड रीज़न हो जाएगा। तो कॉन्ट्राडिक्टरी रीज़न अलग चीज़ है, कॉन्ट्राडिक्टेड रीज़न अलग चीज़ है, है ना, दोनों याद रखिएगा। और इसलिए कह रहा था ना कि एक एक चीज़ जो मैं आपको बताऊंगा वो याद रखिएगा। और असिद्ध का हो जाएगा अनएस्टैब्लिश्ड रीज़न, है ना। तो अनप्रूव्ड जो चीज़ें होती है ना उसको हम असिद्ध में डालते हैं। तो ए का हो जाएगा सेकंड, ए का टू, बी का वन, सी का हो जाएगा आपका थर्ड और बी का हो जाएगा फोर। यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हम चलते हैं अपने फोर्थ क्वेश्चन पर। हमारा fourth question again multiple choice correct है। पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन से अक्षय ऊर्जा स्रोत माने जाते हैं, रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी हैं। पहला है सोलर एनर्जी, दूसरा ऑप्शन है बायोमास एनर्जी, तीसरा ऑप्शन है न्यूक्लियर एनर्जी और चौथा ऑप्शन है विंड एनर्जी। सौर ऊर्जा, बायोमास ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा और पवन ऊर्जा। बताइए इनमें से कौन सा रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी है। मल्टीपल करेक्ट है, है ना। तो देखिए पहले से ही हमको पता है वैसे, लेकिन आप फिर से बता दीजिए क्वेश्चन नंबर फोर का क्या करेक्ट ऑप्शन होगा, नीचे कमेंट सेक्शन में जाइए और बताइए। रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी जो ऐसे सोर्स होते हैं जो कि नेचुरली रिप्लेनिश होते हैं। आपको याद होना चाहिए कि प्राकृतिक रूप से जो प्रकृति है वो उनको बार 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 जो है रिफिल करती रहती है। इसमें आपको कुछ जो है करने की आवश्यकता नहीं, या फिर आप जो है ना ऐसा नहीं है कि वो ख़त्म हो जाएगा एक समय के बाद, नहीं होगा, नेचुरली रिप्लेनिश होता है वो, वो बार बार जो है ना वो आता रहेगा। अब सोलर एनर्जी है, सोलर एनर्जी सूर्य की ऊर्जा से होती है और सूर्य की ऊर्जा कभी ख़त्म ही नहीं होती है, है ना। तो ये हो गया आपका क्या, इसका सही उत्तर रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी पूछ रहे तो सोलर हो जाएगा।
अच्छा, विंड एनर्जी, क्या हवा कभी ख़त्म हो सकती है? कभी ख़त्म नहीं हो सकती, तो इसलिए विंड भी इसका सही उत्तर हो जाएगा। बायोमास एनर्जी, बायोमास क्या होता है? ऑर्गेनिक मटेरियल होता है जो आपके जंगल में पेड़ पौधे उनके टहनियाँ गिर जाती हैं, कुछ पत्ते गिर जाते हैं, वो बायोमास होता है। तो बायोमास देखिए एक तरीके से देखें तो रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी में क्यों ब-, जोड़ा जाता है? क्योंकि वो अपशिष्ट है, वेस्ट है, और उस वेस्ट से आप कहीं ना कहीं एनर्जी क्रिएट कर रहे हो और वो बार बार क्रिएट होगा as long as you are not exploiting. अगर आप जंगल काटोगे नहीं तो वो नेचुरली आता रहेगा और उसको आप हटाते रहो फिर आता रहेगा वो, है ना। तो इसलिए इसको भी हम कंसिडर करते हैं रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी में। न्यूक्लियर एनर्जी जो है ना ये नहीं होता है, क्योंकि न्यूक्लियर एनर्जी जो है ये एक फाइनाइट सोर्स है या रिसोर्स है जिसको हम कहते हैं यूरेनियम, और ये यूरेनियम से ही न्यूक्लियर एनर्जी बनता है, परमाणु ऊर्जा जो होता है। और चूँकि यूरेनियम जो है वो लिमिटेड है और हमारे अर्थ से ही निकाला जाता है, ये नॉन रिन्यूएबल होता है और ये लो कार्बन आउटपुट होता है इसका। आपको मालूम होना चाहिए कि जो, अ, यहाँ पर कार्बन आउटपुट है वो बायोमास एनर्जी का जो है ज़्यादा होता है, लेकिन फिर भी न्यूक्लियर एनर्जी जिस सोर्स से, अ, बनाया जाता है वो सोर्स लिमिटेड है और इसलिए इसको हम रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी में नहीं रखते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वन, टू एंड थ्री, क्योंकि यहाँ पे पूछा है कि कौन से कंसीडर किए जाते हैं, नहीं पूछता तो फिर एक ऑप्शन हो जाता, लेकिन यहाँ पर वन, टू और थ्री, सॉरी वन, टू और फोर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, है ना। तो चलिए यही था इसका करेक्ट आंसर। अब हम बढ़ते हैं पांचवें प्रश्न पर। अगेन मैच द फॉलोइंग क्वेश्चन है और ये प्रश्न है match the following research design with their characteristic, यानी इनके जो, अ, विशेषताएं हैं, जो भी रिसर्च डिजाइन या शोध के डिजाइन हैं उनसे मैच करना है। पहला लिस्ट रिसर्च डिजाइन का, दूसरा उनके कैरेक्टरिस्टिक का है। पहला है एथनोग्राफिक रिसर्च या नृवंश विज्ञान अनुसंधान, दूसरा ऑप्शन है लॉन्गिट्यूडनल रिसर्च अनुदैर्ध्य अनुसंधान, तीसरा ऑप्शन है क्वासी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च और चौथा एक्शन रिसर्च। अब इनके कैरेक्टरिस्टिक देखिए तो पहला स्टडीज कल्चरल प्रैक्टिसेस यानी सांस्कृतिक प्रथाओं का अध्ययन करता है, दूसरा ऑप्शन है ट्रैक्स चेंजेज ओवर टाइम यानी समय के साथ परिवर्तन को ट्रैक करता है, तीसरा है पार्शियल कंट्रोल ओवर वेरिएबल्स चर पर आंशिक नियंत्रण करता है, और चौथा ऑप्शन है व्यवहारिक समस्याओं का समाधान करता है, सॉल्व प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स। तो बताइए ये कौन सा होगा इसका correct answer. Question number five का जो भी आपको लग रहा है कौन सा मैच करेक्ट होगा आप जो है नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए ए, बी, सी और डी लिख के, और उनके रेस्पेक्टिव ऑप्शंस जरूर वहाँ पे मेंशन करिएगा। देखिए अगर मैं रिसर्च डिज़ाइन के बारे में बात करूँ ना, तो अगर मैं एथनोग्राफिक रिसर्च के बारे में बात करूँ तो एक क्वालिटेटिव अप्रोच होता है, एक गुणात्मक तरीका है जो कोई भी आप अनुसंधान कर रहे हैं उसके लिए, जहाँ पर कोई भी आप जो है ना सांस्कृतिक, अ, फेनोमेना जिसे हम कहते हैं, कोई भी सांस्कृतिक या फिर कोई कल्चरल है ना फेनोमेना होता है, कोई भी सांस्कृतिक कार्यक्रम है, सांस्कृतिक परिवेश है, उनको अगर आप स्टडी करते हैं तो इसको हम एथनोग्राफिक रिसर्च करते हैं। और ये नेचुरल सेटिंग में किया जाता है, याद होना चाहिए आपको, मैंने आपको बार बार पढ़ाया हुआ है, है ना।
तो ये नेचुरल सेटिंग में होता है, यानी उनके प्रार जो भी प्राकृतिक परिवेश है उसमें होता है, इसमें आप कुछ कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। और ये कम्युनिटी बिहेवियर को जानने के लिए होता है। कम्युनिटी बिहेवियर मतलब कोई भी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी है, मान लीजिए कि कोई एक आदिवासी कम्युनिटी है, आप उनके पास चले गए और उनके रहन सहन के ढंग आप देखना चाहते हैं, कैसे वो रहते हैं, कैसे खाते हैं, क्या उनका दिनचर्या है, तो इसके लिए आपको एथनोग्राफिक रिसर्च करना होता है। तो अगर इसका मैं करेक्ट आंसर देखूँ तो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि ये जो है कल्चरल प्रैक्टिसेस को स्टडी करते हैं, है ना। एथनोग्राफिक रिसर्च में हम क्या करते हैं, कल्चरल प्रैक्टिस या सांस्कृतिक प्रथाओं का अध्ययन करते हैं, इसलिए ए का हो जाएगा वन, है ना। अब इसके बाद हम देखें longitudinal research. Longitudinal research study करता है एक एक्सटेंडेड पीरियड तक कोई भी एक सब्जेक्ट को। मान लीजिए कि मैं हूँ और मेरे ऊपर आप रिसर्च कर रहे हैं, तो आप मुझे दस साल तक जो है स्टडी करेंगे, दस साल तक हर साल आप देखेंगे कि मेरे में क्या-क्या चेंजेज आ रहे हैं। तो यहाँ पर क्या करते हैं हम कि चेंज और ट्रेंड को देखने के लिए, है ना, क्या-क्या बदलाव हैं, क्या-क्या चेंजेज हैं या फिर क्या ट्रेंड्स हैं, इनको देखने के लिए। तो मार्केट रिसर्च वगैरह में काफ़ी यूज आता है ये, जहाँ पर हम देखना चाहते हैं कि मार्केट अप जा रहा है, डाउन जा रहा है, प-, पहले के ट्रेंड क्या हैं, तो उसके आधार पर हम जैसे जैसे हम आगे यहाँ पर रिसर्च करते जाते हैं, अपने खुद के जो ओपिनियन क्रिएट करते जाते हैं। तो लॉन्गिट्यूडनल रिसर्च में हम क्या करते हैं, ट्रैक्स चेंजेज ओवर टाइम, तो इसलिए बी का सेकेंड हो जाएगा। अब थर्ड है क्वासी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च। तो देखिए एक होता है एक्सपेरिमेंटल रिसर्च जिसमें आप पूरी तरीके से कंट्रोल करते हैं वेरिएबल्स के ऊपर, और आप वहाँ पर क्या करते हैं, एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में न्यूमेरिकल डेटा पर पूरी तरीके से रिलाई करते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है ना एक्सपेरिमेंटल रिसर्च से कहीं ना कहीं सिमिलैरिटी तो है, लेकिन रैंडम असाइनमेंट नहीं होता है और सोशल साइंसेज में यूज़ होता है क्वासी एक्सपेरिमेंटल, है ना। तो ये कहीं ना कहीं बीच वाला है, यानी कि अगर हम एक्सपेरिमेंटल रिसर्च के बारे में बात करें और अगर हम कहीं क्वालिटेटिव रिसर्च के बारे में बात कर रहे हैं, तो इन दोनों के बीच में जो है जो आएगा वो होगा क्वासी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च, जिसे हम अर्ध प्रायोगिक अनुसंधान कहते हैं। तो जहाँ पर controlling over the variables possible नहीं होता है पूरी तरीके से, तो वहाँ पर आप करते हैं क्वासी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च। सी का थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, partial control over variables. Action research मैंने आपको कई बार पढ़ाया हुआ है, एक कोलैबोरेटिव अप्रोच है जहाँ पर आप क्या करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं और सॉल्व करते हैं प्रॉब्लम्स कोई भी एक पर्टिकुलर संदर्भ में, कोई भी एक विशिष्ट संदर्भ में, स्पेसिफिक कॉन्टेक्स्ट में, जैसे स्कूल्स में, ऑर्गेनाइजेशन में, आपके क्लासरूम में। और ये इमीडिएट प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए होता है। याद रखिएगा कि अगर आपको तुरंत कोई प्रॉब्लम सॉल्व करना है तो इसके लिए एक्शन रिसर्च आपको करना होता है। जैसे मान लीजिए आपके को-, कक्षा में बहुत शोर हो रहा है, आपने तुरंत वहाँ पर सीटिंग अरेंजमेंट चेंज कर दिया बच्चों का, तो वो एक्शन रिसर्च हुआ, है ना। तो सॉल्व प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स, ओके, उसका इफेक्ट आप देखोगे कि सीटिंग अरेंजमेंट चेंज करने के बाद क्या इफेक्ट आ रहा है। तो डी का हो जाएगा फोर। और इसी के साथ जो है हमारा पांचवा प्रश्न कंप्लीट होता है। वीडियो को यहाँ तक अगर आपने देखा है तो काइंडली वीडियो को लाइक कर दीजिए और नीचे प्रतिक्रिया दीजिएगा। आप लोग के बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स आते हैं और वो मुझे मोटिवेट कर देते हैं। मुझे लगता है वाकई मैं हेल्प कर रहा हूँ आपका। और देखिए डेली आपको ऐसा कोई, अ, आप बंधे हुए नहीं हो कि आप कमेंट करना ही है। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको कमेंट करना चाहिए आप कर दीजिए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप कमेंट करिए ही, क्योंकि वो फिर एक बर्डन बन जाता है हमारे लिए। चलिए छठे प्रश्न पर चलते हैं।
Multiple choice correct again, which of the following pollutants are primarily responsible for acid rain. अब बताइए कि एसिड रेन के लिए, है ना, यानी अम्लीय वर्षा जो होती है उसके लिए इनमें से कौन से पॉल्यूटेंट्स हैं, यानी कि कौन से प्रदूषक हैं वो मुख्य रूप से जिम्मेदार हैं। पहला है ऑप्शन सल्फर डाइऑक्साइड, दूसरा है नाइट्रोजन ऑक्साइड, तीसरा है कार्बन मोनोऑक्साइड और चौथा है पर्टिकुलेट मैटर। तो देखिए हमने बार-बार ये क्वेश्चन किया है, लेकिन आज थोड़ा सा इसमें डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का आपको क्या लग रहा है, क्या करेक्ट आंसर होगा, नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा और फिर हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं कि क्या होगा इसका सही उत्तर। तो देखिए अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर प्रश्न की तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा सल्फर डाइऑक्साइड और साथ ही साथ नाइट्रोजन ऑक्साइड भी। देखिए वैसे तो सल्फर अगर सिर्फ एक ऑप्शन पूछे तो सल्फर डाइऑक्साइड होगा, लेकिन नाइट्रोजन ऑक्साइड भी जो है इंपॉर्टेंट है। नाइट्रोजन ऑक्साइड भी जो है यहाँ पर कहीं ना कहीं एटमॉस्फेयर में वाटर के साथ रिएक्ट करता है, ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है, दूसरे केमिकल्स के साथ रिएक्ट करके सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड बनाता है। सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड दोनों से ही एसिड रेन होता है, है ना। तो ये वन और टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर आपको आपके प्रश्न में जब भी आप एग्जामिनेशन देने जाए ये दोनों दिखेगा तो ये दोनों ही करेक्ट होगा, याद रखिएगा। कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं होगा, ना ही पी एम टू पॉइंट फाइव होगा। कार्बन मोनोऑक्साइड जो है ना ये एयर पोल्यूशन के लिए कंट्रीब्यूट करता है, लेकिन एसिड रेन के लिए प्राइमरी कॉज नहीं है। और पर्टिकुलेट मैटर जो है ना ये कहीं ना कहीं रेस्पिरेटरी इशूज, जो श्वसन संबंधित जो भी चीज़ें हैं, जैसे आपके सांस लेने में प्रॉब्लम, अस्थमा, ब्रोंकियाइटिस, ऐसे जो है बीमारियों के लिए पीएम जो है जिम्मेदार है, पर्टिकुलेट मैटर जिम्मेदार है। और अभी न्यू दिल्ली का पॉल्यूशन जो है बहुत ज़्यादा हाई चला गया है, स्कूल्स और कॉलेजेस बंद करने पड़ रहे हैं। वो क्यों? क्योंकि वहाँ पर जो ये पी एम टेन है और P M two point five है, इसका मात्रा जो है ना वो हजार्डस लेवल पे चला गया है। मतलब वहाँ पर जो हवा है उसमें जहर घुल, घुल चुका है। अगर आप हवा में सांस ले रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप जो है न्योता दे रहे हैं किस चीज़ के लिए, आप यही ब्रोंकियाइटिस और अस्थमा और लंग कैंसर को। तो इसलिए जो है अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो काइंडली आप ये तो ऑक्सीजन मास्क लगा के निकलिए, वो जो P M two point five वाले मास्क होते हैं वो लगा के निकलिए और अपने आप को सेफ रखिए, इंडोर्स रहिए, एयर फिल्टर लगाइए, यही कर सकते हैं आप। क्योंकि ये तो भाई हर साल का है, पराली जलाते हैं लोग और पराली जलाने से पूरा पोल्यूशन फैल जाता है पूरे दिल्ली में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वन और टू। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। Question number seven, match the following again. Teaching methods को उनके की कैरेक्टरिस्टिक्स से मैच करना है, है ना। यहाँ पर टीचिंग मेथड्स दिए हुए हैं लिस्ट वन में और लिस्ट टू में उनके विशेषताएं दी हुई हैं। पहला है एक्सपोजिटरी या व्याख्यात्मक, दूसरा एक्सपीरियंशियल या अनुभवात्मक, तीसरा है कोलाबरेटिव या सहयोगात्मक और चौथा ऑप्शन है रिफ्लेक्टिव या चिंतनशील। इसको हमें मैच करना है यहाँ पर teacher centred, direct instruction, learning by doing, group based learning और क्रिटिकल थिंकिंग एंड इंट्रोस्पेक्शन से मैच करना है। बताइए इसका मैचिंग अगर आप करेंगे तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, आप जो है तुरंत यहाँ पर बता सकते हैं। तो देखिए एक्सपोजिटरी, आप सबसे पहले तो आप अपना आंसर बताइए, नीचे कमेंट सेक्शन में जाइए और वहाँ पर मेंशन करिए क्या होगा आपका करेक्ट आंसर, है ना।
तो देखिए अगर हम बात करें एक्सपोजिटरी की, तो एक्सपोजिटरी मेथड, मेथड होता है यानी व्याख्यात्मक है, व्याख्यान दे रहे हो आप, आ रहे हो, स्टूडेंट के ऊपर बिल्कुल भी फोकस इसका नहीं होता है, क्योंकि एक ट्रेडिशनल मेथड है। यहाँ टीचर जो है ना इन्फॉर्मेशन डायरेक्टली प्रोवाइड करते हैं, कंटेंट क्लैरिटी के ऊपर ध्यान देता है, देना होता है, ना कि स्टूडेंट एंगेजमेंट के ऊपर। इसलिए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मैच ए का वन, है ना, ए का तो वन मैच हो गया। वन में क्या दिया है, टीचर सेंटर्ड और डायरेक्ट इंस्ट्रक्शन, शिक्षक केंद्रित और प्रत्यक्ष निर्देश। दूसरा ऑप्शन है एक्सपीरियंशियल यानी अनुभवात्मक, तो इसमें अनुभव से हम सिखाने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स जो है ना एक्टिव होते हैं, स्टूडेंट्स एक्टिव लर्निंग करते हैं, एक्टिविटीज़ करते हैं, सिमुलेशन करते हैं जो कि रियल लाइफ सिनेरियो को मिमिक करता है। तो वो कहीं ना कहीं इसको हम कहेंगे लर्निंग बाय डूइंग या करके सीखना। और इसके बारे में बात किसने किया था तुरंत बताइए। देखिए एक एक चीज़ को मैं एक एक कॉन्सेप्ट से आपको जोड़ के बता दे रहा हूँ। लर्निंग बाय डूइंग को दिया था जॉन डुई ने, जॉन डुई ने ही बात किया था लर्निंग बाय डूइंग। तो बी का हो जाएगा सेकेंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब सी और डी हमारे पास दो ऑप्शन बचे हैं। सी है कोलाबरेटिव। कोलाबरेटिव में क्या होता है, ग्रुप में काम करते हैं प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए, टीम वर्क को प्रमोट करना चाहते हैं, इंटरपर्सनल स्किल्स को बेहतर करना चाहते हैं। तो देखिए ग्रुप बेस्ड लर्निंग यहाँ पर दिया हुआ है, तो सी का थर्ड हो जाएगा और एक ही बचा डी का फोर्थ। तो समूह आधारित शिक्षण और चिंतनशील में महत्वपूर्ण सोच और आत्मनिरीक्षण, तो स्टूडेंट्स को एनकरेज करता है एनालाइज करने के लिए अपने एक्सपीरियंसेस को क्रिटिकली और कंक्लूजन्स ड्रॉ करने के लिए, डीपर अंडरस्टैंडिंग के लिए, ज़्यादा गहन समझ के लिए। तो इसलिए डी का हो जाएगा फोर्थ मैच, तो ये इसका करेक्ट हो जाएगा। ए का वन, बी का टू, सी का थ्री एंड डी का फोर। तो आई होप कि इसका सही उत्तर नीचे कमेंट सेक्शन में आपने दिया हो। अब हम आ जाते हैं अपने आठवें प्रश्न पर। अगेन ये मैच द फॉलोइंग क्वेश्चन है। लिस्ट वन है पॉलिसी और एक्ट्स, लिस्ट टू है प्रोविजंस यानी नीति या अधिनियम है और उसको आपको मिलान करना है उसके प्रावधान से। तो कौन से कौन से एक्ट या पॉलिसीज में क्या क्या चीज़ें आई थी उसके बारे में बात हो रहा है। पहला है राइट टू एजुकेशन एक्ट, दूसरा है national policy, national education policy, तीसरा है सर्व शिक्षा अभियान और चौथा ऑप्शन है यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन। तो बताइए क्या होगा किसका करेक्ट मैचिंग। आप जो है क्वेश्चन नंबर एट लिख के और नीचे जो है बता दीजिए कमेंट सेक्शन में जाके आपको क्या लग रहा है, ए का, बी का, सी का और डी का क्या मैचिंग होना चाहिए। देखिए अगर हम राइट टू एजुकेशन एक्ट के बारे में बात करें तो 2009 में आया था ये, आपको मालूम होना चाहिए। और राइट टू एजुकेशन एक्ट ये इंश्योर करता है कि हमें मुफ्त और बिल्कुल ही अनिवार्य शिक्षा यानी फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन सभी बच्चों के लिए एक स्पेसिफिक स्पेसिफाइड एज ग्रुप है, जैसे छः से चौदह साल, तो छः से चौदह साल के बच्चों के लिए जो है हमें मुफ्त शिक्षा देना है और उनके एनरोलमेंट की और क्वालिटी गैप्स जो हो रहे हैं उनकी हमें उनको ध्यान रखना है। तो free and compulsory education for children age six to fourteen years, ये इसका करेक्ट मैच हो जाएगा। फर्स्ट का ए का वन हो जाएगा।
अब भी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी हॉलिस्टिक और फ्लेक्सिबल एजुकेशन सिस्टम के बारे में बात करता है। ये बात करता है कि हम बच्चों को जो है ना बहुविषयी शिक्षा प्रणाली जो है वो प्रदान करें, जिसमें कि बच्चों के पास ऑप्शंस हो अलग-अलग डिसिप्लिन्स, अलग-अलग सब्जेक्ट्स को एक साथ पढ़ने का। तो multi disciplinary education system B का सेकंड मैच हो जाएगा। सी सर्व शिक्षा अभियान 2001 में आया था, आपको मालूम होना चाहिए। इसका एम था कि हम कैसे सार्वभौमिकता जो है इसको हम आगे बढ़ाएं, शिक्षा में यूनिवर्सल एक्सेस पहुंचाएं एटलीस्ट प्राइमरी एजुकेशन का, और एलिमेंट्री लेवल पे रिटेन करें बच्चों को। कहीं ना कहीं डिस्पैरिटी ख़त्म करने के लिए, भेदभाव ख़त्म करने के बारे में बात किया था। तो यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन, प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण, बी का, सी का थर्ड हो जाएगा। और D university grants commission act आया था 1956 में, हायर एजुकेशन सिस्टम को रेगुलेट करने के लिए और फंडिंग के लिए, जो कि आज भी फंडिंग में होता है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग क्या करता है, ये फंडिंग देखता है और, और रेगुलेट करता है, रेगुलेशन देखता है। तो ये डी का फोर हो जाएगा, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखिए कितने सारे कॉन्सेप्ट्स आज आपके क्लियर हो चुके हैं, है ना, इसलिए इन सेशन से जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, अब again multiple choice correct, which of the following are major barriers to effective classroom communication. बताइए इनमें से अगर हम बात करें कक्षा संचार में बाधाओं के तौर पे कौन से मुख्य बाधाएँ हैं जो कि कक्षा संचार में बाधा के तौर पे काम करते हैं। पहला है नॉइज इन द एनवायरनमेंट, पर्यावरण में शोर। अगर कक्षा में बहुत शोर हो रहा है, बहुत ज़्यादा बच्चे जो है आपस में शोर कर रहे हैं, तो क्या वो एक बैरियर के तौर पे काम करेगा क्लासरूम कम्युनिकेशन में। दूसरा है टीचर्स का बायस या प्रेजुडिस, यानी शिक्षक का पक्षपात या पूर्वाग्रह। शिक्षक अपने मन में कुछ पक्षपात रख रहे हैं, कुछ पूर्वाग्रह पहले से ही बैठा कर रखा हुआ है। या फिर फीडबैक तंत्र की कमी, जहाँ पर शिक्षक ना बच्चों से फीडबैक लेते हैं, ना बच्चों जो ना शिक्षक का कोई फीडबैक लेने वाला है, तो क्या वो होगा। या फिर डिजिटल उपकरणों का उपयोग। बताइए इनमें से कौन कौन सा सही होगा। इफेक्टिव क्लासरूम कम्युनिकेशन में बैरियर के तौर पे कौन से काम करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन का क्या करेक्ट आंसर होगा नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिए, और फिर हम डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं एक एक ऑप्शन। प्रश्न आसान है। देखिए अगर हम बात करें नॉइज़ की, तो नॉइज़ मतलब क्या है? फिजिकल डिस्टर्बेंस है। आपके कक्षा में बहुत शोर हो रहा है तो कहीं ना कहीं वो एक फिजिकल डिस्टर्बेंस क्रिएट करेगा जो आपको पढ़ाने में डिस्टर्बेंस करेगा, बैरियर लाएगा। जब भी आप कुछ बोलोगे कम्युनिकेट नहीं कर पाओगे, तो डिस्ट्रैक्शन है ना, तो कहीं ना कहीं क्लैरिटी ऑफ कम्युनिकेशन जो है ना वो इंटरफेयर होता है। तो नॉइज़ जो है ये तो सही होगा। फिर टीचर बायस, अगर आप अपने मन में कुछ पहले से ही बैठा के रखे हो, कुछ ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स के लिए या किसी स्टूडेंट के लिए, है ना, पक्षपात कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं लिमिट करेगा वो ओपन डिस्कशन और पार्टिसिपेशन। कहीं ना कहीं वो मार्जिनलाइज ग्रुप या हाशिए पर रहने वाले जो कम्युनिटीज़ हैं, जो ग्रुप हैं, उनको कहीं ना कहीं उससे काफ़ी नुकसान पहुंचेगा। तो इसलिए टीचर का बायस भी एक इफेक्टिव क्लासरूम कम्युनिकेशन में बैरियर साबित होगा। देखिए अगर फीडबैक नहीं होगा ना तो टीचर एक्सेस ही नहीं कर पाएंगे कि स्टूडेंट्स को समझ आया कि नहीं कंटेंट। मान लीजिए मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो मैं फीडबैक आपका लेता रहता हूँ, है ना, आपके लिए मैं डाउट ग्रुप मैंने बना के रखा है टेलीग्राम पर, और बहुत ही फोकस्ड ग्रुप है वो, वहाँ पर बहुत सारे लोग नहीं हैं, बस वही लोग रहते हैं जिनको एक्चुअल में पढ़ाई से मतलब है। तो वो डाउट ग्रुप क्यों है? आपके फीडबैक के लिए। हमारे व्हाट्सएप पर भी जो है ना डिस्कशन ग्रुप बना हुआ है, डाउट ग्रुप बना हुआ है, तो वो क्यों बना हुआ है? फीडबैक के लिए, ताकि फीडबैक मिले कहाँ पर आपको प्रॉब्लम आ रहा है, मैं उसको सही करूँ। तो ये फीडबैक मैकेनिज्म अगर नहीं होगा तो उससे प्रॉब्लम क्रिएट होगा और ये इफेक्टिव क्लासरूम कम्युनिकेशन में कहीं ना कहीं बाधा बनेगा, और इसलिए ये भी नहीं होगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और क्योंकि ये पूछा है बैरियर्स, तो इसलिए हम बैरियर्स लगा रहे हैं। डिजिटल टूल्स को अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं ना, जनरली ये कम्युनिकेशन को बेहतर बनाता है। मान लीजिए मेरी आवाज़ जो है क्लासरूम के अंत तक नहीं पहुंच पा रही है, एक फिजिकल क्लासरूम है, तो मैं माइक लगा लूँगा, इसके साथ साथ मैं एक स्मार्ट बोर्ड रख लूँगा, तो उससे कम्युनिकेशन ज़्यादा बेहतर बनेगा ना, क्योंकि यहाँ पर मैं ऑडियो और विजुअल दोनों ही माध्यम से आपको बेहतर ढंग से पढ़ा पाऊँगा। तो इसलिए ये नहीं होगा, क्योंकि ये तो अच्छा चीज़ है। और यहाँ पर जितने भी बुरी चीज़ें हैं, यानी कम्युनिकेशन में बाधा के तौर पे जो काम करते हैं उसके बारे में पूछा है, तो पर्यावरण में शोर, शिक्षक का पक्षपात और फीडबैक तंत्र की कमी, ये तीनों ऑप्शन सही हो जाएगा। और इसी के साथ हमारा नौवां प्रश्न भी खत्म होता है। यहाँ तक वीडियो को अगर आपने देखा है, अगर आपको पसंद आ रहा है आज का ये हमारा प्रयास, तो काइंडली वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, अपना फीडबैक जो भी हो ज़रूर दिया करिए। अब हम आ चुके हैं अपने आखिरी प्रश्न पर आज के इस सेशन के, और ये है टाइप्स ऑफ रिसर्च और उनके फीचर्स से मैच करना है आपको, है ना। दो लिस्ट दिए हुए हैं, एक है अनुसंधान के प्रकार और दूसरे लिस्ट में आपको उनकी विशेषताएं दी हुई हैं। पहला है एक्सपेरिमेंटल रिसर्च। एक्सपेरिमेंटल रिसर्च यानी प्रायोगिक अनुसंधान। अब प्रायोगिक अनुसंधान जो है इसको हम किससे मैच करेंगे? ऐतिहासिक अनुसंधान या हिस्टोरिकल रिसर्च है, इसको किससे मैच करेंगे? एक्स पोस्ट फैक्टो रिसर्च, इसको किससे मैच किया? क्वालिटेटिव रिसर्च या गुणात्मक अनुसंधान, इसको हम किससे मैच करेंगे बताइए। देखिए अगर हम बात करें एक्सपेरिमेंटल रिसर्च की, तो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च के बारे में मैंने आपको पहले ही बताया है कि आप यहाँ पर वेरिएबल्स को कंट्रोल करते हैं, है ना, कंट्रोल सेटिंग में करते हैं ये, और कहीं ना कहीं ये कारण प्रभाव cause effect relationship find out करना चाहते हैं यहाँ पर। तो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च यानी manipulation of variables, establish cause and effect relationship, यानी ए का तो फर्स्ट ही मैच हो गया, है ना। आपको क्या लग रहा है नीचे कमेंट सेक्शन में अपना जो राय जरूर दीजिएगा, है ना, एक एक ऑप्शन आप मैच करके बताइएगा मुझे। हिस्टोरिकल रिसर्च यानी ऐतिहासिक अनुसंधान होता है, यहाँ पर हम पास्ट इवेंट को एग्जामिन करते हैं, है ना, और पास्ट इवेंट को एग्जामिन करते हैं ताकि हम फ्यूचर को बेहतर बना सकें पास्ट से लर्निंग लेके। तो यहाँ पर हम आर्काइवल डॉक्यूमेंट्स का यूज़ करते हैं, ओरल हिस्ट्री हो सकता है, रिकॉर्ड हो सकता है। तो कहीं ना कहीं हम पास्ट इवेंट को एनालाइज करते हैं, उनके रेलेवेंस को देखते हैं प्रेजेंट में क्या है, तो इसलिए बी का सेकंड हो जाएगा। अब सी आ जाते हैं एक्स पोस्ट फैक्टो रिसर्च। तो ये इन्वे-, इन्वेस्टिगेट करता है क्या, कारण प्रभाव संबंध, कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप को, और इसमें रिसर्चर का इंटरफेरेंस नहीं होता है, है ना। तो इसमें किसी प्रकार का वेरिएबल पर मैनिपुलेशन नहीं होता है, है ना। एक्स पोस्ट फैक्टो रिसर्च ये हमेशा कोई भी घटना होने के बाद, है ना, आफ्टर एन इंसिडेंट किया जाता है। कोई भी घटना हो गया इसके बाद ये होता है। आप इन्वेस्टिगेशन करते हैं ना किसी भी फेनोमेना का, तो इसमें आप मैनिपुलेशन नहीं चाहते हैं, आप चाहते हैं कि जो भी चीज़ें एज इट इज़ आपको मिल जाए। तो ये एक्स पोस्ट फैक्टो रिसर्च होता है जहाँ पर आप कारण प्रभाव रिलेशनशिप देखते हैं, लेकिन वो रेट्रोस्पेक्टिवली देखते हैं उसको। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सी का थर्ड हो जाएगा। और अगेन डी जो है क्वालिटेटिव रिसर्च, तो क्वालिटेटिव रिसर्च जो है ना ये कहीं ना कहीं इंटरव्यू, ऑब्जर्वेशन, थीमेटिक एनालिसिस आप करते हैं सोशल फिनोमेना या सामाजिक जो भी घटनाएँ हो रही हैं उनको समझने के लिए बहुत ही इन डेप्थ में, इसको हम कहते हैं क्वालिटेटिव रिसर्च। तो सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस पे फोकस करता है। सब्जेक्टिव मतलब ये व्यक्ति परक है ना, यानी कि ऐसे अनुभव जो एक एक व्यक्ति के लिए अलग हो सकते हैं। मैं अगर आपसे पूछूं आपने स्काई डाइविंग की है, तो आपने बोला हाँ की है। मैंने बोला आपको कैसा लगा, आपने बहुत ज़्यादा एंजॉय किया मैंने, बहुत ज़्यादा एडवेंचरस लगा। एक इंसान से मैंने पूछा कि बताइए आपने की है, बोला कि हाँ यार की है। तो कैसा लगा आपको? बहुत डर लगा मुझे, बिल्कुल भी मुझे अच्छा नहीं लगा, मेरा लाइफ जो है लग रहा था ख़त्म होने वाला है। तो ये दोनों एक्सपीरियंस जो है ना ये सब्जेक्टिव हो गया। तो ये सब्जेक्टिव एक्सपीरियंस ऐसा होता है कि वो हर व्यक्ति के लिए अलग हो सकता है, उनके मीनिंग हर व्यक्ति के लिए, उनके संदर्भ हर व्यक्ति के लिए अलग हो सकते हैं। और इसमें हम क्वालिटेटिव रिसर्च को करते हैं, गुणात्मक अनुसंधान को करते हैं, और यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी का फोर। और इसी के साथ आज का ये हमारा प्रश्न उत्तर श्रृंखला खत्म होता है। आई होप कि बहुत सारा आपको नॉलेज मिला होगा, बहुत कुछ सीखने समझने को मिला होगा इस वाले पर्टिकुलर सेशन में। तो मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट सेशन में, और जो भी आपकी प्रतिक्रिया हो, फीडबैक हो, ज़रूर दीजिएगा। आज का ये सेशन कैसा लगा, ये क्वेश्चंस कैसे लगे, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो काइंडली वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अगर आपको कोई भी डाउट है, अगर आप एक सीरियस लर्नर हैं और आप जुड़ना चाहते हैं ऐसे ही आप ही के जैसे और सीरियस लर्नर से, तो हमारा डाउट ग्रुप है, लेकिन वो इनवाइट ओनली डाउट ग्रुप है, तो उसके लिए आपको कमेंट सेक्शन में पूछना पड़ेगा कि कैसे हम जुड़ सकते हैं, फिर आपको बताया जाएगा। तो धन्यवाद इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले प्रैक्टिस सेशन के साथ। टिल then आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। नमस्कार।